Welcome to SD marketer. आज हम लोग जो चीज़ें पढ़ने जा रहे हैं वो Digital marketing के बारे में पढ़ने जा रहे हैं कि Digital marketing होती क्या है और इसको हम लोग करते करते क्यों हैं और कहाँ-कहाँ हम लोग इस चीज़ का बेनिफिट्स ले सकते हैं Digital marketing के ज़रिए से, किस तरह से हम लोग अपने बिजनेसेस को प्रमोट कर सकते हैं या फिर अपने क्लाइंट्स के बिजनेस को किस तरह से प्रमोट करते हैं। अब हम उन चीज़ों के बारे में पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जो इसके बारे में पढ़ेंगे, what are you what are we going to learn. सबसे पहले हम पढ़ेंगे what is digital marketing, why use of digital marketing, digital marketing strategies, who can do this course, career opportunities, what students say about us. हम स्टार्ट करते हैं What is digital marketing. यहाँ पे लिखा हुआ है digital marketing is marketing which focus the user on internet, mobile and other device. अब यहाँ पे इस लाइन का मतलब क्या है, यहाँ पे यूजर इंटरनेट, मोबाइल और अदर डिवाइस के बारे में रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो यहाँ पे यूजर कौन है? यूजर वो यूजर जो क्या यूज करता हो, इंटरनेट यूज करता हो। अब इंटरनेट किसके ऊपर चलेगा, या तो कोई स्मार्टफोन होगा, मोबाइल फोन होगा, लैपटॉप हो सकता है, अदर डिवाइस में टैबलेट है, कोई भी ऐसी डिवाइस जिसके ऊपर हम लोग क्या यूज करते हो, इंटरनेट यूज करते हो। फोकस द यूजर मतलब मुझे उस यूजर को, उस ऑडियंस को टारगेट करना है जो इन सारी चीज़ों को यूज करती हो, जिसके मीडियम से हम लोग क्या करेंगे, किसी भी एक एक्स वाई जेड बिजनेसेस को प्रमोट कर सकते हैं, उस ऑडियंस तक पहुंचा सकते हैं, अपनी एक टारगेट ऑडियंस तक, इन चीज़ों के लिए। अब नेक्स्ट यहाँ पे लिखा हुआ digital marketing is promoting creating brand awareness using internet. मतलब हम जो Digital marketing यूज कर रहे हैं वो किसके लिए यूज कर रहे हैं, प्रमोशन के लिए, ब्रांड अवेयरनेस इंक्रीज करने के लिए। किसके ऊपर, इंटरनेट के ऊपर। मतलब कोई भी एक ऐसा बिजनेस जिसको हम इंटरनेट पे प्रमोट कर रहे हैं उसको इतना ज़्यादा प्रमोट कर दो कि मार्केट में वो एक क्या रिप्रेजेंट हो, उसकी ब्रांड वैल्यू इंक्रीज हो। अब हमारे पास Digital marketing के मीडियम्स कौन-कौन से होते हैं जहां पर हम लोग इन सारी चीज़ों को प्रमोट करते हैं। सबसे पहले हमारे पास आता है सर्च इंजन। सर्च इंजन का मतलब है चाहे गूगल हो, याहू हो, बीइंग हो, कोई भी एक ऐसा सर्च इंजन जिसके ऊपर भी कस्टमर मतलब लोग जो सर्च करते हैं अपनी क्वेरीज, तो हम लोग चाहते हैं कि जब भी हमारे बिजनेस के सिमिलर कस्टमर सर्च करते हैं, लोग सर्च करें तो हमारी वेबसाइट गूगल पे या फिर बीइंग पे, याहू पे, जो भी हम लोग सर्च इंजन यूज कर रहे हैं उसके ऊपर सबसे पहले आए। तो अब इन चीज़ों के ऊपर सर्च इंजन पे हम लोग किसको प्रमोट करेंगे, वेबसाइट को। वेबसाइट के बाद हमारे पास आता है सोशल मीडिया। सोशल मीडिया हमारे पास डिफरेंट टाइप्स के सोशल मीडियाज हम लोग यूज़ करते हैं, जैसे फेसबुक है, टम्बलर है, पिंटरेस्ट है, इंस्टाग्राम है, स्नैपचैट है, लिंक्डइन, ऐसे सोशल मीडिया जहाँ पर हमें हमारी ऑडियंस मिलती हो, उन जगहों पे हम क्या करेंगे, अपने बिजनेस को प्रमोट करेंगे।
नेक्स्ट हमारे पास आता है मोबाइल ऐप। अब मोबाइल ऐप दो तरह का होता है, एक होता है मोबाइल ऐप, एक होता है ऐप इन एड्स। अब मोबाइल ऐप को हम लोग ASO भी बोलते हैं। ASO का मतलब है ऐप स्टोर ऑप्टिमाइजेशन, मतलब एप्लीकेशंस को किस तरह से हम लोग प्रमोट करते हैं थ्रू ऐप स्टोर पे या फिर प्ले स्टोर पे। नेक्स्ट हमारे पास है email marketing. Email marketing different types की होती है, आपके पास पेड भी होती है, free भी होती है। हम दोनों यूज़ करेंगे, पेड वर्जन भी इसका और free भी, कि ईमेल्स के ज़रिए हम लोग किस तरह से लीड्स जनरेट करते हैं अपने बिजनेसेस के लिए। नेक्स्ट हमारे पास आता है इनबाउंड मार्केटिंग। एक होता है इनबाउंड मार्केटिंग, एक होता है आउटबाउंड मार्केटिंग। अब इनबाउंड मार्केटिंग का मतलब क्या होता है? इनबाउंड का मतलब होता है, फॉर एग्जांपल आप गूगल पे सर्च कर रहे हो पेन ड्राइव, आपने, हम लोग यहाँ पे एक एग्जांपल लेते हैं। मैंने यहाँ पे गूगल पे सर्च किया पेन ड्राइव। अब आप यहाँ पे ये चीज़ देख सकते हो, यहाँ पे ये वेबसाइट्स आ रही है। सबसे पहले फ्लिपकार्ट आ रहा है, अमेज़न आ रहा है। अब मैं चाहता तो मैं डायरेक्ट फ्लिपकार्ट ओपन करके भी यहाँ पर पेन ड्राइव बाई कर सकता था, बट अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, फॉर एग्जाम्पल मुझे नहीं पता कि क्या फ्लिपकार्ट पे पेन ड्राइव अवेलेबल है या फिर क्या अमेज़न पे पेन ड्राइव अवेलेबल है। एग्जाम्पल के लिए हमें अगर ये चीज़ नहीं पता है तो मैं गूगल पे क्या कर रहा हूँ, डायरेक्ट सर्च कर रहा हूँ। जब मैं इस पे सर्च कर रहा हूँ और यहाँ से बाई कर लेता हूँ पेन ड्राइव, तो मैं एक तरह से इसके लिए क्या हुआ, इनबाउंड। सेम अगर हम लोग इसको, इसको किसी अलग बिजनेसेस के लिए लेके जाते हैं या फिर रियल एस्टेट के बिजनेसेस के लिए अगर हम बात करें, तो मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पे सर्च करता हूँ two B H K flat Chandigarh. अब आप यहाँ पे देख सकते हो, मुझे नहीं पता कि 99 एकड़ के ऊपर भी फ्लैट्स अवेलेबल हैं। अब अगर मैं यहाँ से इसके ऊपर क्लिक करके इंक्वायरी करता हूँ तो मैं एक तरह से 99 एकड़ के लिए क्या हुआ, इनबाउंड मार्केटिंग हुआ। क्यों? क्योंकि मैंने एक कीवर्ड के बेसिस पे, मतलब जब कस्टमर आपको इंटरनेट पे ढूंढता हुआ खुद आपके पास आ रहा है तो वो क्या है, इनबाउंड मार्केटिंग। और नेक्स्ट हमारे पास आता है आउटबाउंड मार्केटिंग। आउटबाउंड मार्केटिंग का मतलब है जो कस्टमर, जिस कस्टमर को हम लोग खुद कॉल करके बुला रहे हैं, मतलब हम ये सर्विसेज देते हैं, क्या आप इन सर्विसेज के लिए इंटरेस्टेड हो? अगर वो येस करते हैं और हम उनको अपनी सर्विसेज सेल कर रहे हैं तो वो हमारे लिए क्या है, आउटबाउंड। बट हमारा जो ज़्यादातर जो फोकस होता है वो होता है इनबाउंड मार्केटिंग के ऊपर, कि हमें कस्टमर के पास ना जाना पड़े, कस्टमर इंटरनेट पे सर्च करता हुआ ऑटोमेटिकली हमारे पास इंक्वायरी करे और हमसे हमारी सर्विसेज या फिर प्रोडक्ट्स बाई करे। नेक्स्ट हमारे पास आता है important factor of digital marketing. अब हमारे पास यहाँ पे हमने दो फैक्ट, चार फैक्टर्स के ऊपर हम लोग बात करेंगे। ट्रेडिशनल और डिजिटल में बेसिकली डिफरेंस क्या है। अब फैक्टर्स हमने जो लिए हैं वो है reach, target audience, price, ROI. ROI का मतलब है रिटर्न ओवर इन्वेस्टमेंट, मतलब कि जितना पैसा आप मार्केट के अंदर लगा रहे हो क्या वो रिटर्न आ रहा है उसका या फिर नहीं आ रहा। अब हम अगर बात करें ट्रेडिशनल मार्केटिंग की, तो सबसे पहले हमारे पास आता है रीच। रीच में यहाँ पे लिखा हुआ है लिमिटेड एरिया। अब लिमिटेड एरिया का क्या मतलब है? फॉर एग्जाम्पल अगर मैं सिर्फ ट्रेडिशनल मार्केटिंग करूं तो मैं सिर्फ एक सिटी को कैप्चर कर सकता हूं, सिर्फ एक लोकल मार्केट को कैप्चर कर सकता हूं। मुझे ऑल ओवर अगर चीज़ों को, मतलब फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर आप आकाश इंस्टीट्यूट आप सभी जानते होंगे जो कि बेसिकली आईआईटी जेई की कोचिंग प्रोवाइड कर रहा है, अगर वो सिर्फ ट्रेडिशनल मार्केटिंग करता तो वो सिर्फ एक लोकल लोकेशंस को ही टारगेट कर पाता। बट अब उसके पास क्या है, ऑडियंस सिर्फ लोकल नहीं है, ऑल ओवर इंडिया से उसके पास ऑडियंस कैप्चर हो रही है। क्यों? क्योंकि बेसिकली जब भी कोई लोग सर्च करते हैं, फॉर एग्जांपल हम इसका एक एग्जांपल लेते हैं, मैं गूगल पे सर्च करता हूँ IIT JEE coaching in Chandigarh. अब यहाँ पे मेरे पास क्या हो रहा है, सबसे पहले तो ये वेबसाइट्स आ गई। अब यहाँ पे आकाश इंस्टीट्यूट आ रहा है, फिर अलग आ रहा है, फिर एलन आ रहा है। अब मान लो, अब जैसे हिमाचल में आईआईटी जेई कोचिंग बहुत कम रियल मिलती है, मतलब वहाँ को जो ज़्यादातर स्टूडेंट है हिमाचल का हो गया या फिर पंजाब का हो गया, वो चंडीगढ़ में कोचिंग लेने के लिए आते हैं। अब वहाँ के भी जो बच्चे हैं वो बेसिकली क्या सर्च करते हैं, वो इंटरनेट पे जिस चीज़ के लिए वो सर्विसेज कोचिंग लेना चाहते हैं बेसिकली वो वही चीज़ गूगल पे सर्च कर रहे हैं। उनको जिनकी भी वेबसाइट्स गूगल पे अवेलेबल हो रही है वो इंक्वायरी कर रहे हैं। मतलब क्या है, एक तरह का इनबाउंड मार्केटिंग मिल रहा है इनको। इनबाउंड मतलब उनको ऑर्गेनिक सर्च मिल रहा है, ऑर्गेनिक लीड जनरेट हो रही है यहाँ से।
मतलब ये चीज़। तो यहाँ पे अब क्या हुआ है, अगर ये इस कीवर्ड के ऊपर इनकी वेबसाइट गूगल पे रैंक कर रही है तो अब इनके पास बच्चा हिमाचल से भी आ रहा है, चंडीगढ़ का लोकल बच्चा भी आ रहा है, बाहर से भी आ रहे हैं। मतलब ये सिर्फ एक पर्टिकुलर लोकेशन के ऊपर बैठ के ऑल ओवर मल्टीपल लोकेशंस को, ग्लोबली चीज़ों को टारगेट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर हम लोग डिजिटली जाते हैं तो हम लोग ग्लोबली टारगेट कर सकते हैं इन चीज़ों को। नेक्स्ट हमारे पास है टारगेट ऑडियंस। अब ट्रेडिशनल मार्केटिंग में टारगेट ऑडियंस यहाँ पे लिखा है नॉट स्पेसिफिक और डिजिटल में लिखा है वेरी स्पेसिफिक। अब यहाँ पे नॉट स्पेसिफिक क्यों लिखा है? नॉट स्पेसिफिक का मतलब है कि अब अगर मैं ट्राई सिटी में मान लो पैम्पलेट छपवाता हूँ तो मेरा यहाँ पे क्या होता है, प्राइस का खर्चा, मतलब एक्सपेंसेस इंक्रीज हो जाते हैं। जब एक्सपेंसेस इंक्रीज होंगे तो आपका जो प्रॉफिटेबिलिटी होगा बिजनेसेस का वो क्या होगा, कम होगा। जैसे कि यहाँ पे डिजिटल में क्या है, आपके expenses not expenses, not expenses का मतलब है as compare to traditional market में के जरिए जो डिजिटली एक्सपेंसेस होते हैं वो कम होते हैं। अब वो किस तरीके से, अब हम वो चीज़ देखते हैं। ऑडियंस का आपको ये चीज़ क्लियर होगी। ऑडियंस में बेसिकली मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ऑडियंस में अगर हम लोकल मार्केट के लिए ऑडियंस कैप्चर करते हैं, एग्जाम्पल के लिए हमने आई I T JEE coaching के लिए लिया था, तो उनकी अब टारगेट ऑडियंस क्या है, प्लस वन प्लस टू के बच्चे। अब उसमें भी एक लिमिटेड ऑडियंस है। लिमिटेड कौन से वाली, नॉन मेडिकल और मेडिकल के स्टूडेंट्स। अगर वो पैम्पलेट छपवाते हैं तो उनको हर सेक्टर में पैम्पलेट छपवाने पड़ेंगे, या तो फिर वो स्कूल्स को टारगेट करना पड़ेगा उनको। स्कूल्स को मतलब स्कूल्स में वो वेबिनार देंगे या मतलब सेमिनार्स वगैरह कंडक्ट करेंगे, बट उसके लिए उसमें क्या है, उनका टाइम ज़्यादा लगेगा, कॉस्ट ज़्यादा लगेगी और रिजल्ट्स जो होंगे वो कम होंगे, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं है कि जिस स्कूल में वो जा रहे हैं, प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, क्या वहाँ के सारे बच्चे उन्हीं के पास आएंगे या फिर किसी और के पास जाएंगे, ये चीज़ें भी क्लियर नहीं है। बट अगर हम आज के टाइम की बात करें तो हर कोई मतलब कहीं पे भी चीज़ों को सीखने से पहले उसके रिलेटेड गूगल पे सर्च करता है, और जो भी गूगल पे सर्च कर रहे हो चीज़ें, तो जिनको जो भी गूगल के सबसे टॉप पे दिखता है, बेसिकली लोगों को लगता है वही सबसे एक्चुअल में बेस्ट है। बट एक्चुअल में ये सारी strategy क्या है, एक तरह का मार्केटिंग strategy है। मतलब हम लोग ये चीज़ें दिखा रहे हैं seo के बेसिस पे या फिर digital marketing के बेसिस पे अपनी वेबसाइट को गूगल पे टॉप पे, ताकि लोग हमारे पास इंक्वायरी कर सकें और लीड जनरेट कर सकें हम लोग। तो इसलिए डिजिटल में क्या है हमारे पास ऑडियंस वेरी स्पेसिफिक। क्यों? क्योंकि इंटरनेट पे वही सर्च कर रहा होगा जिसको उसकी क्या होगी, ज़रूरत होगी, नीड होगी।
नेक्स्ट हमारे पास है R O I, return over investment. अब ट्रेडिशनल में यहाँ पे लिखा है नॉट गारंटेड और डिजिटल में गारंटेड, मतलब जो आपने अब ट्रेडिशनल मार्केटिंग में पैसा लगाया, क्या वो उस रिटर्न आया, क्या इसकी कोई गारंटी है? नहीं। क्यों? क्योंकि हो सकता है जिस स्कूल में आपने सेमिनार दिया उस स्कूल के पास आपके पास कोई स्टूडेंट ही ना आया हो, ज़रूरी थोड़ी ना वहाँ से आएगा। बट डिजिटल में गारंटी क्यों है? क्यों? क्योंकि इंटरनेट पे तो वो हर एक कस्टमर सर्च कर रहा होगा जिसको ज़रूरत होगी, और अगर आपकी रैंकिंग गूगल पे अच्छी है तो आपके पास बिजनेसेस भी जनरेट होगा। नेक्स्ट हमारे पास आता है मेथड्स कौन-कौन से हैं digital marketing करने के लिए। सबसे पहले हमारे पास आता है seo। seo का मतलब है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। नेक्स्ट हमारे पास आता है SEM। SEM का मतलब है सर्च इंजन मार्केटिंग। इसमें हमारे पास पेड मार्केटिंग्स आ जाती हैं, जैसे Google ads, PPC, CPC, display, e commerce businesses के लिए शॉपिंग एड्स हो गया, वीडियो एड्स, यूट्यूब पे जो पेड कैंपेन्स चलते हैं, वो सारा का सारा किसके अंडर आता है? SEM के अंडर। नेक्स्ट हमारे पास है social media optimisation. Social media हमारे पास पेड भी होता है और free भी। अब हमारे पास ये एक रिसाइकल की तरह चलता है। सबसे पहले हमने यहाँ पे बात कर रहे हैं ऑर्गेनिक मार्केटिंग की। अब ऑर्गेनिक मार्केटिंग में हमारे पास यहाँ पे क्या-क्या कंसेप्ट हमने नोट करे हैं, direct marketing, SEO, social media, inbound marketing और ईमेल मार्केटिंग। अब डायरेक्ट मार्केटिंग का मतलब क्या है? डायरेक्ट मार्केटिंग का मतलब है जो लोग आपका डायरेक्ट नाम सर्च कर रहे हैं किसके ऊपर, इंटरनेट के ऊपर, और आपके पास आ रहे हैं, तो वो क्या है? डायरेक्ट मार्केटिंग। मतलब आप इतने ज़्यादा वायरल हो गए, आपकी कंपनी की, आपके बिजनेसेस की, आपकी ब्रांड वैल्यू इतनी ज़्यादा इंक्रीज होगी कि लोग डायरेक्ट क्या सर्च करने लगे अब आपका नाम। फॉर एग्जाम्पल अमेजॉन। अब हम जब भी हम बोलते हैं कि हमें ऑनलाइन शॉपिंग करनी है तो हम लोग डायरेक्ट क्या सर्च कर रहे हैं? अमेजॉन पे सर्च कर लो, फ्लिपकार्ट पे सर्च कर लो, मतलब डायरेक्ट वो क्या है एक तरह का डायरेक्ट मार्केटिंग। मतलब उनकी ब्रांड वैल्यू इतनी ज़्यादा इंक्रीज होगी कि कस्टमर को अब ये सर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही ऑनलाइन शॉपिंग साइट्स, वो क्या कर रहा है, डायरेक्ट सर्च कर रहा है इन कंपनीज के नाम, मतलब ब्रांड वैल्यू इंक्रीज करना बेसिकली, तो वो क्या है, डायरेक्ट मार्केटिंग। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, seo। seo में हमारे पास सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन जो होता है, जितने भी हमारी ऑर्गेनिक लिस्टिंग्स होंगी वो सारी किसके अंडर आएंगी, seo के अंडर। सोशल मीडिया में ऑर्गेनिक्स भी करते हैं हम लोग और पेड भी। इनबाउंड मार्केटिंग मैंने आपको फर्स्ट स्टार्टिंग में ही बताया था कि इनबाउंड मार्केटिंग क्या होता है बेसिकली, कि जो लोग इंटरनेट पे सर्च करते हुए हमारे पास आ रहे हैं वो बेसिकली क्या होता है, इनबाउंड मार्केटिंग। ईमेल मार्केटिंग हमारे पास पेड भी है और ऑर्गेनिक भी। नेक्स्ट हमारे पास आता है पेड मार्केटिंग। पेड में हमारे पास PPC, display, video, social media paid में भी आता है, ईमेल मार्केटिंग भी पेड में आता है।
Next mobile marketing. Mobile marketing में मोबाइल ऐप्स, एएसओ और app in ads. App in ads का मतलब है, आपने कई बार आप अपने मोबाइल यूज़ कर रहे हो तो आपने देखा होगा कि आपकी एप्लीकेशन के अंदर ऑटोमेटिकली ऐड प्ले हो जाती है, या फिर आप कोई गेम खेल रहे हो तो ऑटोमेटिकली एड्स आ जाती है। तो वो एड्स किस तरीके से इनेबल होती हैं और उनके ज़रिए किस तरीके से आप अर्न कर सकते हो, हम वो चीज़ें इसके अंदर पढ़ेंगे। नेक्स्ट हमारे पास है रिपोर्टिंग। रिपोर्टिंग में हमने दो चीज़ें लिखी हैं, ओआरएम और एनालिटिक्स। ओआरएम का मतलब है ऑनलाइन रेपुटेशन मार्केटिंग या फिर ऑनलाइन रेपुटेशन मैनेजमेंट। मतलब ओआरएम का मतलब है यहाँ पे कि अब आप जिस क्लाइंट के लिए या फिर खुद के लिए जो काम कर रही हो, आपकी मार्केट में रेपुटेशन कैसी है, आपके जैसे गूगल पे रिव्यूज़ कैसे हैं, रेटिंग्स, मतलब आपके कस्टमर फीडबैक किस तरीके से हैं, तो वो रेपुटेशन किस तरीके से बिल्डअप करते हैं, हम वो चीज़ें पढ़ेंगे। नेक्स्ट है हमारे पास एनालिटिक्स। एनालिटिक्स एक गूगल का टूल है जिसमें हमें अपनी वेबसाइट के स्टैटिस्टिक्स पता चलते हैं कि हमारी वेबसाइट पे कितना ट्रैफिक आ रहा है और कहाँ से आ रहा है, किस कीवर्ड पे आ रहा है, हमारी वेबसाइट के कौन से पेज पे ट्रैफिक आ रहा है, हम ये चीज़ें इसके अंदर पढ़ेंगे। नेक्स्ट हमारे पास है अब seo kya hota है, what is SEO, search engine optimization. Search engine optimization क्या होता है? Basically the process of optimizing the website for top organic listing, free listing on search engine. अब सर्च इंजन कोई भी हो सकता है, चाहे वो गूगल हो या फिर बीइंग हो। मतलब इस लाइन का मतलब बेसिकली क्या है कि जितनी भी हमारी गूगल के टॉप पे लिस्टिंग्स आती हैं, कौन सी वाली, free वाली, free वाली कौन से वाली। अब जैसे एग्जाम्पल के लिए हमने ये कीवर्ड सर्च किया था, अब जैसे ये वेबसाइट्स आ रही हैं, अब ये जितनी भी बेसिकली इनको हम लिस्टिंग्स भी बोलते हैं, ये जितनी भी लिस्टिंग्स आ रही हैं free वाली, ये सारी की सारी किसके बेसिस पे आती हैं, seo के बेस पे। क्लियर है? नेक्स्ट, अब नेक्स्ट हमारे पास है who is done, who is SEO done. मतलब seo अब depends on many factors and algorithms created by search engine. मतलब हमें ये चीजें कैसे पता चलेंगी कि seo जो है वो किस तरीके से सक्सेसफुल, मतलब हम लोग सक्सेसफुल करते हैं, जो भी हम seo कर रहे हैं उसके जरिए हमें कैसे पता चलेगा कि हम जो seo कर रहे हैं उसके बेसिस पे हम अपनी वेबसाइट को किस तरीके से रैंक हो रही है, क्या हम जो चीजें कर रहे हैं क्या वो सही कर रहे हैं या फिर गलत कर रहे हैं।
अब यहाँ पे लिखा हुआ है 200 plus factors used by Google to rank on a page. मतलब क्या है बेसिकली इसका कि 200 से ज़्यादा ऐसे फैक्टर्स हैं जिसके बेसिस पे हम लोग अपनी वेबसाइट को गूगल पे रैंक करवा सकते हैं, जिसमें से कुछ टेक्निक्स मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं जो मैं अपने लिए और अपने क्लाइंट्स के लिए यूज़ करता हूं उनके बिजनेसेस को गूगल के टॉप पे रैंक करवाने के लिए। नेक्स्ट है 82% of the search user click on organic links. ये जो 82% यूजर्स लिखे हुए हैं ये गूगल का 2019 का सर्वे है, जिसमें गूगल ने कहा था कि 82% जो यूजर्स होते हैं वो ऑर्गेनिक लिंक्स पे क्लिक करते हैं। ऑर्गेनिक लिंक्स का मतलब है जिनके आगे एडी नहीं लिखा होता, पेड, जो पेड कैंपेन्स नहीं होते, free वाले जो यूआरएल्स होते हैं, ऑर्गेनिक मतलब जो free वाली लिस्टिंग्स होती हैं गूगल के ऊपर जो टॉप पे रैंक कर रहे होते हैं उनके ऊपर क्लिक करते हैं। इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि गूगल के ऊपर हर टाइम ऐड गूगल के टॉप पे नहीं दिखती, कभी ऐड आती है टॉप पे, कभी बॉटम पे। क्लियर है? नेक्स्ट लिखा है SEO increase the leads and brand authority. मतलब अब seo किसके लिए यूज कर रहे हैं हम लोग? अपने बिजनेसेस के लिए लीड्स जनरेट करने के लिए और ब्रांड अथॉरिटी को इंक्रीज करने के लिए। SEO takes a good time and efforts. Next, what is search engine marketing? SEM, the process of optimizing the website for top paid listing on search engine. मतलब अब जितनी भी हमारी पेड लिस्टिंग्स होती हैं वो सारी किसके अंडर आती हैं? SEM के अंडर। किस तरह से? अब हम, हम यहाँ पे लिखते हैं आईफोन 11 केस। अब ये एड्स आ रही हैं, ये वाली, ये बेसिकली पेड एड्स हैं। यहाँ पे अब हम नीचे बॉटम करते हैं, एड्स तो नहीं आ रही। फोन प्रो मैक्स केस, जैसे अभी हमें ऐड नहीं दिख रही है इन कीवर्ड्स के ऊपर, हो सकता है आपके पास ऐड दिख रही हो जब आप सर्च करो। हम कुछ और कीवर्ड लिखते हैं।
जैसे अभी हमारे पास वो चीज़ नहीं शो हो रही है। बेसिकली क्या होगा, एस सी एम के अंडर पेड लिस्टिंग में, मतलब जैसे ये पेन ड्राइव ये लिखा हुआ है, इसके साथ यहाँ पे क्या लिखा होगा, ए डी लिखा होगा। किस तरह से, जैसे ये एड्स लिखा हुआ है, सेम इसी तरीके से इस यू आर एल के आगे लिखा होगा। इस बेसिकली ये जो ऐड होगी वो टेक्स्ट ऐड होगी। तो वो जितनी भी पेड लिस्टिंग्स होती हैं वो सारी की सारी किसके अंडर आती हैं, एस सी एम के अंडर। नेक्स्ट, जो सोशल मीडिया हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं वो कौन-कौन से सोशल मीडिया हैं, Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, LinkedIn और पिंटरेस्ट। किस तरीके से हम लोग ऑर्गेनिकली और पेड कैंपेन्स इन सारे प्लेटफॉर्म्स के ऊपर चलाते हैं और बिजनेसेस को इंक्रीज करते हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग इसके अंदर पढ़ने वाले हैं। अब बेसिकली जब आप ये कोर्स कर रहे हो तो आपको basic ये चीज़ें आनी चाहिए जो कि एक ज़रूरी है आपके लिए। आप इसको रीड कर सकते हो। नेक्स्ट, जब आप ये कोर्स कंप्लीट करते हो तो आपके पास अब जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं। आप एंटरप्रेन्योर मतलब खुद का स्टार्ट बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो, फ्रीलांसिंग कर सकते हो, ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हो, या फिर आप जॉब कर सकते हो। जॉब के साथ आप ऑनलाइन अर्निंग भी कर सकते हो और अपनी फ्रीलांसिंग भी कर सकते हो। और जब आप एक एंटरप्रेन्योर हो तो आप ये सारी मतलब जॉब को छोड़ के आप ये तीनों चीज़ें कर सकते हो, फ्रीलांसिंग भी और ऑनलाइन अर्निंग भी। अब ऑनलाइन अर्निंग के लिए आप कौन-कौन से प्लेटफॉर्म यूज़ करने वाले हो, हम लोग गूगल एडसेंस, एफिलिएट मार्केटिंग और फ्रीलांसिंग, ये हम तीनों चीज़ें पढ़ेंगे कि किस तरीके से हम इन प्लेटफॉर्म के ज़रिए ऑनलाइन अर्निंग करते हैं। Thank you. वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हमारा जो यूट्यूब पे चैनल है वो sd marketer के नाम से है। Thank you.